हेलो मित्रों, UPSSSC classes में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज मैं कृषि अभियंत्रण से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को इसमें सम्मिलित किया हूं, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो मित्रों, अगर आप UPSSSC में combined junior engineer agriculture JE की परीक्षा देने जा रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए मित्रों, स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि सिलेंडर शीर्ष यानी हेड निम्न पदार्थ का बना होता है। ऑप्शन ए है पीतल, बी है क्रोमियम, सी है ढलवा लोहा और डी है लोहा। तो मित्रों, सिलेंडर शीर्ष जो होता है वो आपका सी यानी ढलवा लोहे का बना होता है। प्रश्न नंबर टू कि इग्निशन के आधार पर इंजन का वर्गीकरण है। ए है पेट्रोल इंजन व डीजल इंजन। तो पेट्रोल इंजन व डीजल इंजन मित्रों ये ईंधन के आधार पर वर्गीकरण हो गया, आप ये भी जान लीजिए। और ये पूछ रहा है इग्निशन यानी जलने के, बी ऑप्शन है स्पार्क एवं कंप्रेशन इंजन, सी है ए एवं बी दोनों और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा बी। बी पे आप टिक लगाएंगे। लेकिन अगर पूछ लेता है कि इंजन के ईंधन, ईंधन के आधार पर इंजन का वर्गीकरण, तो ऑप्शन ए लगा सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर तीन है मित्रों कि निम्नलिखित में कौन क्रैंकशाफ्ट तथा कैमशाफ्ट के लिए हाउसिंग का काम करता है। मतलब इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, क्रैंककेस है, सिलेंडर लाइनर है, पिस्टन रिंग है व पिस्टन पिन है। तो इसमें पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन क्रैंकशाफ्ट तथा कैमशाफ्ट के लिए हाउसिंग का काम करता है, तो ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्रैंककेस जो है ये आपका हाउसिंग का काम करता है। चलिए मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी मित्रों को शेयर भी करिएगा। मित्रों एक चीज़ और है, मैं इसका पीडीएफ जो है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किसके स्पार्क में नहीं, निम्नलिखित में से किसके संपर्क में पानी रहता है, इसमें पूछ रहा है। ऑप्शन ए है ड्राई लाइनर, बी है बेट लाइनर, सी है ए, ए एवं बी दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों इसमें पानी पूछ रहा है तो बेट लाइनर के पास तो पानी रहेगा, लेकिन पूछ रहा है कि किसके संपर्क में नहीं रहता, तो ड्राई लाइनर, जैसा कि ड्राई है तो इसके संपर्क में पानी नहीं रहता है। चलिए प्रश्न नंबर पाँच भी उसी प्रश्न के आधार पर ही है कि निम्नलिखित में से किसमें जंग नहीं लगता है। तो आप लोग समझ सकते हैं ड्राई लाइनर है तो इसमें नहीं जंग लगेगा, लेकिन बेट लाइनर में जंग लग सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा ए, ड्राई लाइनर में जंग नहीं लगता है।
प्रश्न नंबर छः, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पिस्टन के लिए एल्युमिनियम एलॉय के कंपोजिशन के लिए क्या सही है, पूछ रहा है। इसमें ऑप्शन ए है एल्युमिनियम नौ परसेंट, टिन है दो परसेंट, कॉपर सात परसेंट, बी है एल्युमिनियम सात परसेंट, टिन दो परसेंट, कॉपर इक्यानवे परसेंट। तो बी आपका बिल्कुल राइट होगा मित्रों कि एल्युमिनियम इसमें सात परसेंट होना चाहिए, टिन दो परसेंट और कॉपर जो है इक्यानवे परसेंट होना चाहिए। दोनों मिला के, तीनों मिला के मित्रों हंड्रेड परसेंट हो रहा है, इसलिए ये कंपोजिशन आपका बिल्कुल राइट है। चलिए प्रश्न नंबर सात, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पिस्टन रिंग के दोनों सिरे के बीच कुछ गैप होता है, उसे पिस्टन रिंग कहते हैं। आप ये परिभाषा भी जान लीजिए कि पिस्टन रिंग के दोनों सिरों के बीच में कुछ गैप होता है, उसे ही पिस्टन रिंग कहते हैं। तब इस गैप की चौड़ाई कितनी होती है आपको ये बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा मित्रों ऑप्शन नंबर ए होगा। आप लोग चारों ऑप्शन देख के और ये ऑप्शन जहाँ भी मिलेगा वहाँ पे आप टिक कर सकते हैं, अपने आंसर शीट में भर सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर आठ देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस इंजन में ईंधन का कंजप्शन सिलेंडर के अंदर होता है। ऑप्शन ए है बहिर्दहन इंजन, ऑप्शन बी है अंतर्दहन इंजन। तो ईंधन का कंजप्शन मित्रों जो होगा वो अंतर्दहन इंजन के अंदर ही होता है, बहिर्दहन में तो बाहर होता है। प्रश्न नंबर नौ, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि क्रैंकशाफ्ट के लिए किस टाइप का बियरिंग प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए है टेपर रोलर बियरिंग, बी है बॉल बियरिंग, सी है रोलर बियरिंग, डी है ए सभी। तो क्रैंकशाफ्ट के लिए किस टाइप का बियरिंग प्रयोग किया जाता है मित्रों, ये सी राइट आंसर होगा, रोलर टाइप के बियरिंग प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर दस, दस है कि निम्नलिखित में से किसे इंजन की नींव कहा जाता है? Cylinder block, cylinder head, crankcase. तो इसका राइट आंसर मित्रों होगा डी, ये सभी, यानी ये तीनों मिलकर जो है क्या इंजन का जो है न्यू कहते हैं। मित्रों यह वीडियो आप UPSSSC classes में देख रहे हैं, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, ताकि जो भी मैं वीडियो डालता हूँ आप लोगों को मिलता रहे। तो मित्रों इस वीडियो का पीडीएफ मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग वहां से डाउनलोड करके और अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए मित्रों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।